ज़ुनैरा ज़ुनैरा ज़ुनैरा, आप साबित क्या करना चाहती है, मगर ये कंटिन्यूअसली इसके पीछे क्यों पड़ी हो? ना मेरा कोई दुआ से ताल्लुक है, ना उसके हस्बैंड से ताल्लुक है, ना ज़ुनैरा से ताल्लुक है, और मुसलसल वीडियो में तुम ओवर एक्टिंग कर रही हो। क्यों रिस्पेक्ट करें आपके शौहर की? घटिया कह रही है अपने से बड़े शख्स को। शर्म आनी चाहिए दुआ, आपके माँ बाप ने आपको कैसी तरबियत की है। ये लोगों को बावर करेंगे, लड़के लड़कियों को घर से भाग जाओ। हाथ जोड़ के कहता हूं, लोग अजियत में मुब्तला। तुम्हारी भी ऐसी बेटी हो और वो घर से भाग जाए, पता नहीं किसकी बददुआ किस वक्त लग जाए, कह नहीं सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़ुनैरा ज़ुनैरा ज़ुनैरा, मतलब ये हर बार एक नई वीडियो लेके आना, फिर ऑडियो लेके आना, आप साबित क्या करना चाहती है? दोस्तों बात यह है कि एक वीडियो आई है ज़ुनैरा की, मैंने तो इस केस से पीछे हट गया था, इंतज़ार कर रहा हूं कि फैसला क्या आता है, मेडिकल बोर्ड क्या फैसला करता है, उसके बाद आगे बात करेंगे ना, अब ज़रूरत नहीं है। उसके वालिदैन से बात हुई थी, आपको याद है, मेहदी साहब ने मुझसे कहा था कि अगर आपको मेरी बेटी दुआ ये कह देती है कि मैं खुश हूँ, मैं अपनी खुशी से गई हूँ, मैं इससे मोहब्बत करती हूँ, तो डॉक्टर साहब मैं इसको आज़ाद कर दूंगा, मैं केस नहीं आगे बढ़ाऊंगा और मैं दुआएं दूंगा, मैं और मेरी वाइफ दुआएं देगी कि मेरी बेटी खुश रहे। मगर आज तक कोई आता नहीं मेरे पास। जब आप ये चाहते हैं कि ये साबित हो कि आप सच हैं, तो आप सामने क्यों नहीं आते? और ज़ुनैरा, तुमने माशाल्लाह बड़ी वीडियोस बनाई है, पॉलिटिशियंस पे भी बनाई है और बहुत अच्छा काम कर रही हो, सब कुछ अच्छा है, मगर ये कंटिन्यूअसली इसके पीछे क्यों पड़ी हो? देखिए, एक याद रखें, जो शख्स झूठ बोलता है ना, उसे बार बार कोशिश करता है कि लोग मेरी बात को सच माने। सच बोलने वाले को एक दफा से ज्यादा, दो दफा से ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं होती। मगर ये मुतवातिर आप वीडियोस ला रही हैं, मुतवातिर ऑडियोज ला रही है, क्यों ला रही है? क्योंकि आप चाहती है कि लोग आपकी बात को सच माने। तो क्या सच मानने के लिए आप बार बार ये इसलिए कर रही है कि बात सच नहीं है? बहरहाल मेरा सिर्फ काम है तज्जिया करना, ना मेरा कोई दुआ से ताल्लुक है, ना उसके हस्बैंड से ताल्लुक है, ना ज़ुनैरा से ताल्लुक है। मेरे सामने एक वीडियो आई, मुझे लोगों ने कहा सर ये वीडियो, मुझे कई लोगों ने भेजी वीडियो और मुझसे कहा कि डॉक्टर साहब इस पर तज्जिया करें। तो मैं तो आपको पता ना, मेरा नाम भी आया इनडायरेक्टली, बॉडी लैंग्वेज, मेरा नाम ये कर दिया ज़ुनैरा ने, तो बॉडी लैंग्वेज, तो मैं फिर बॉडी लैंग्वेज पढ़ूंगा, फिर कुछ तज्जिया मैंने किया है और मैं आपके सामने कुछ हकाइक रखना चाहता हूँ। दोस्तों, हम सब गंदम खाते हैं, हम सब रोटी खाते हैं, हम बेवकूफ़ नहीं हैं, ठीक है ना। हम वीडियो देखकर अगर थोड़ी गौर से देखें तो हमें खुद समझ में आ जाएगा कि कितना तरीका कार है, कितना आ, फेक है, कितनी मेहनत की गई है ताकि ये वीडियो पे लोगों को यकीन आ जाए कि ये सच है। मैंने कुछ चीज़ें निकाली, आप वीडियो देखेंगे तो आपको डेफिनेटली पता चलेगा। पहली चीज़ तो ये है कि ज़ुनैरा, आप ओवर एक्साइटेड क्यों हैं इस वीडियो में?
हिप्नोसिस में हम एक टर्म यूज करते हैं ओवर कंपनसेशन। एन एल पी और हिप्नोसिस में होता ही है कि जब एक शख्स चाहता है कि कोई मेरी बात माने और बात सही नहीं होती, सच नहीं होती, तो वो ओवर एक्ट करता है। हम ओवर एक्टिंग कहते हैं ना कि इसने, इस आदमी ने इस ड्रामे में या इस औरत ने इस ड्रामे में ओवर एक्टिंग की है या फिल्म में किसी ने ओवर एक्टिंग की है। तो ज़ुनैरा, जो तुम्हारा इजहार है, जब तुमने वीडियो स्टार्ट की और मुसलसल वीडियो में तुम ओवर एक्टिंग कर रही हो, ओवर एक्टिंग किस लिए कर रही हो? करने की जरूरत नहीं है। अगर सच है तो लोगों को सच पता चल जाएगा। अगर ये केस अभी चल रहा है तो बराए करम इस वीडियो को बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इंतजार करें कि जब फैसला आएगा, बोर्ड फैसला करेगा, मेडिकल बोर्ड, उसके बाद देखेंगे आगे क्या होता है। अच्छा, कुछ इंटरेस्टिंग चीजें इस वीडियो में जो मैं आपके गोश गुवार गोश गुवार करना चाहता हूं दोस्तों, और मैं चाहता हूं आप भी इस वीडियो को देखेंगे तो आपको भी अंदाजा होगा कि क्या हो सकता है। एक चीज तो ये है कि जब ज़ुनैरा दुआ से पूछ रही है कुछ चीजें, तो याद रखें एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है और ये एक मेडिकल फैक्ट है, एक साइंटिफिक फैक्ट है कि हमारे आसाब और हमारे जिस्म का आपस में बड़ा कनेक्टेड है। एक शख्स अगर सोचने सोच में मगन है तो हमेशा यूं बैठेगा या यूं बैठेगा, ये सोचने का अंदाज है। ये जो है ये फिजियोलॉजी है और सोच हमारी न्यूरोलॉजी है। तो इस तरह एक आदमी एक्साइटेड होगा तो वो इजहार करेगा। तो जितने सवाल उसने दुआ से पूछे हैं, दुआ के बॉडी में कोई एक्साइटमेंट नहीं है। यानी आपका शौहर आपके साथ बैठा है, आप ब, ब, बकौल आपके शौहर है, बकौल आपके मान ले आपका लवर है, आप उससे प्यार करती है, तो कोई इजहार नहीं है, ना चेहरे पे कोई इजहार है, ना बॉडी लैंग्वेज में कोई इजहार है। ऐसा लग रहा है जैसे बुत बन के बैठी है, कुछ चीजें आपको सिखा दी गई है, आपने वो बोलनी है, पहले से स्क्रिप्टेड है सारी की सारी चीजें। फेशियल एक्सप्रेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इंसान जब दुखी होता है तो उसका फेस कुछ और होता है, जब खुश होता है तो उसका फेस कुछ और होता है, जब इंसान झूठ बोले तो उसका फेस कुछ और होता है, जब इंसान किसी खौफ में मुब्तला हो, किसी डर में मुब्तला हो तो उसका फेस कुछ और होता है। अब आप इसमें नोटिस करें कि इसकी आंखें बार बार नीचे जा रही हैं। अच्छा, ये कोशिश कर रही है कि अपनी आंखों को ऊपर रखे, लेकिन बार बार इसकी आंखें नीचे जा रही है। इसका मतलब दो चीजें होती है, नंबर वन डर खौफ, और दूसरा जो बताया गया है उसको याद करने की कोशिश कर रही है कि मुझे इस सवाल का जवाब कैसे देना है। लैंग्वेज जो अल्फाज अदा कर रही है उसकी बॉडी उस उन अल्फाज के साथ हम आहंग नहीं है, इसको कहते हैं सिंक्रोनाइजेशन नहीं है। अगर मैं कहूं कि मैं उससे प्यार करता हूं तो मेरा सीना फैलेगा, मेरी आंखें ऊपर की तरफ जाएगी, मेरा चेहरा जगमगा जाएगा। लेकिन अगर मैं अंदर से कोई प्यार नहीं है मुझे या कोई और अलामत है मेरी फियर की या कोई और, तो फिर मैं मुंह से कहूंगा मैं उससे प्यार करती हूं एंड that's it, मेरी बॉडी शो नहीं करेगी। दूसरा एक चीज इन्होंने ये कही कि जी मैं चाहती हूं मेरे वालिदैन मेरे शौहर की रिस्पेक्ट करे। भाई क्यों करे?
क्यों रिस्पेक्ट करें आपके शौहर की? रिस्पेक्ट उसकी की जाती है जब लड़का आता है घर पे, दुल्हन को ब्याह के ले जाता है, सारे खानदान के साथ मेल मिलाप होता है। दोस्तों शादी लड़का लड़की में नहीं होती, दो खानदानों में होती है, ठीक है। इसीलिए जो इंस्टीट्यूशन है शादी का इस्लाम के अंदर बड़ी अहमियत का हामिल है कि जी आप लोगों को पता चले कि इस खानदान का इस खानदान के साथ एक ताल्लुक जुड़ रहा है, लड़का लड़की शादी कर रहे हैं, आने वाले दिन में जब उनकी नस्ल पैदा होगी तो इस तरह सबको पता होगा कि ये औलाद जो है इन इस कपल की है, इस मर्द और इस औरत की तरफ से। तो अगर आप चाहती है कि आपका शौहर की रिस्पेक्ट हो तो बड़ा आसान है, दोनों आ जाइए कराची, दुआ के माँ बाप के साथ बैठे, माफी मांग ले और कहे जी आप हमें दुआएं दें, मुझे यकीन है मेहदी साहब दुआएं देंगे, मुझे यकीन है वो माफ कर देंगे, because माँ बाप अपने बच्चों के साथ ज्यादा देर तक खफा नहीं रह सकते, ये मुमकिन नहीं है। ये मोहब्बत का तकाजा है कि माफ कर दिया जाए और वो माफ कर देंगे। ये छुप छुपा के आप वीडियोस बनाती हैं। अच्छा एक और चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, जुनैरा कह रही है लोग कह रहे हैं ये कहाँ, ये तो शॉपिंग कर रहे हैं, ये तो ये कर... कौन सी जगह शॉपिंग कर रहे हैं हमें भी तो बताएं, हम ढूंढ रहे हैं, हमको नहीं मिल रही, दुनिया ढूंढ रही है, दुआ को दुआ नहीं मिल रही, कौन सी जगह शॉपिंग कर रही है? तो ये सब बातें करना बेवकूफी की अलामत है। आप शो कर रही है कि ये सारा झूठ है, अगर सच है तो प्लीज ये सब करने की जरूरत नहीं है। अच्छा ये एक और बात बता दूं जुनैरा आपके लिए, अगर तो ये सच है तो मैं आपके साथ हूं, मैं आपके साथ हूं, मैं आपके लिए लड़ूंगा अगर ये सच है तो। मगर सच साबित कब होगा? जब दुआ और ज़हीर मेरे सामने आए, आप भी आए, बैठे मेरे साथ, मेरे साथ बैठ के चाय पिए, मुझसे गुफ्तगू करे, मुझे यकीन हो जाए, मैं मेहदी साहब से कह दूंगा मेहदी साहब बच्चों को माफ कर देंगे, उनको प्यार देंगे और ये दोनों बच्चे अपनी जिंदगी में खुश रहे। लेकिन आप आएंगी नहीं, मुझे पता है, क्योंकि इसमें कोई ना कोई ऐसा झोल है जिसका कुछ समझ ही नहीं आ रहा। अच्छा तीसरी चीज एक इन्होंने कही, जुनैरा ने कही कि एक साहब है जो तीन घंटे लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, कौन साहब है मुझे नहीं पता, उन्होंने एक तस्वीर दिखा दी। देखिए मैं कोशिश कर रहा हूं आपको दिखाने की, अगर दिखा सके तो। उन्होंने एक तस्वीर दिखा दी इन साहब की। दोस्तों ये जुनैरा एक वीडियो दिखा रही है, तीन घंटे की कोई साहब लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, ये साहब डॉक्टर हैं और इनके साथ जो लोग जिनके साथ ये गुफ्तगू कर रहे हैं, ये तजिया कर रहे हैं, ये सारे पढ़े लिखे डॉक्टर्स हैं और बड़े बड़े लोग हैं। तो इस आपके ख्याल में सारे के सारे घटिया हैं? शर्म आनी चाहिए। दो आपके माँ बाप ने आपको कैसी तरबियत की है, ये आपके माँ बाप की तरबियत नहीं है, I am sure नहीं है। आप सैयद ज़ादी हैं, ऐसे अल्फाज आपको जेब नहीं देते, ये आपको सिखाया गया है। घटिया कह रही है अपने से बड़े शख्स को, पढ़े लिखे इंसान को जो इस मामले मामले की तहकीक कर रहे हैं। किसी ने आपको यह नहीं सिखाया कि बड़ों का अदब कैसे किया जाता है? मुझे यकीन है सिखाया है, आपके माँ बाप ने सिखाया होगा। मैं आपके वालिद से मिला हूं, ऐसा है नहीं कि ना सिखाया हो। ये अल्फाज आपके अंदर डाले गए हैं, आपके मुंह से बुलवाए जा रहे हैं, तो शर्म करें, ऐसी बातें ना करें आप। दूसरी चीज, ये जो बिठाया गया है, अच्छा मुझे बताइए, अगर dua zahra ने कपड़े अच्छे पहने हैं तो इनको जुनैरा को ये बात हाईलाइट करने की क्या जरूरत है कि वहां जुनैरा अपना वहां दुआ तुमने कपड़े अच्छे पहने, किसने दिलाए ये बताने की क्या जरूरत है? क्या हम देख नहीं सकते कि उसने अच्छा सूट पहना है? इस बात का मतलब यह है कि आप पॉइंट करना चाहती इस बात के ऊपर कि इसके शौहर ने, ताकि वो बोले कि मेरे शौहर ने मुझे दिलाया, ज़हीर ने मुझे दिलाया। अगर मैं अच्छे कपड़े पहन के बैठा हूं, वो वीडियो हो रही है, तो जरूरत क्या है बताने की कि जी ये मेरी बीवी ने मुझे दिया है या मेरी बेटी ने मुझे दिया है या मेरे शौहर ने मुझे दिया है। बताने की जरूरत नहीं होती। कुछ चीजें बोली नहीं जाती, जब बोली जाती है तो इसका यह मतलब है कि पीछे मामला गड़बड़ है, कोई प्रॉब्लम है। मेकअप करके बैठी हुई है जी दुआ, आप एक वीडियो बना रही है या टीवी का शो कर रही है, क्या कर रही हैं आप? आप नेचुरल आए और लोगों को बताएं, आपका जो सच है वो बताएं लोगों को। आपको मैं दुआ से मुखातिब हूं, दुआ आपको जुनैरा की क्या जरूरत है, आप खुद बोल सकती है। अच्छा, फिर जुनैरा कह रही है कि इन्होंने अपना चैनल बनाया है यूट्यूब पे और बहुत जल्द चैनल पे आके, अच्छा चैनल पे आके क्या करेंगे ये? ये लोगों को बावर करेंगे, लड़के लड़कियों को घर से भाग जाओ। इस चैनल का नाम है घर से भागो। हाँ, जिसको मोहब्बत हो वो माँ बाप को छोड़ के चला जाए चैनल चैनल के जरिए, चैनल सपोर्ट करेगा। शर्म आनी चाहिए आपको ये बात करते हुए। चैनल बनाए, जरूर बनाए, दुनिया बना रही है चैनल, उसमें ऐसी चीजें लाए जिससे माशरे में बेहतरी हो, लोगों के प्रॉब्लम हाईलाइट हो, लोगों की हेल्प हो सके। ये चैनल किस लिए बना रहे हैं आप? ये आपकी एज है चैनल बनाने की, चलो बनाए चैनल, मगर ये जरूर बताए कि इस चैनल में होगा क्या। वालिदैन परेशान है। अच्छा, एक और चीज बड़ी अजीब सी थी, क्या जी मेरे माँ बाप ने मेरे डॉक्यूमेंट्स में उम्र कम लिखवाई है। अच्छा मुझे ये बताइए, कोई तुक है कि माँ बाप बच्ची की उम्र कम क्यों लिखवाए? कुछ समझ में आने वाली बात है? देखिए अल्लाह ने हमें अकल दी है ना, अगर आपसे पहले कहा था कि हम सब अनाज खाते हैं, हम सब रोटी खाते हैं, इतनी अकल है हमारे। माँ बाप बेटी की उम्र कम क्यों लिखवाएंगे? इसका कोई रीज़न होना चाहिए, या तो वो रीज़न बताए, सिर्फ ये कह देना है कि उम्र कम है इसलिए जो डॉक्यूमेंट्स है उस पर जो भी उम्र है वो गलत है, मेरी असल उम्र ही है सत्रह साल है। अच्छा, ये मैं अपने तजुर्बे से एक बात बता दूं अगेन कि ये बच्ची जो है ये बहुत सारा झूठ बुलवाया जा रहा है उससे। इस बच्ची के ऊपर या तो मुझे नहीं पता, देखें हो सकता है मोहब्बत हो, अच्छा मोहब्बत है तो क्या फर्क पड़ता है, माँ बाप को बोल दो खत्म, मसला खत्म। ये सारा अजियत जो इस कौम के ऊपर से, जिस अजियत से ये कौम गुजर रही है, पूरी कौम इस वक्त अजियत से गुजर रही है, स्पेशली उन घरों में जिसमें बेटियां हैं। खत्म करें मामला, सामने आ जाए, माँ बाप के सामने आ जाए, बैठ जाए। क्या जरूरी है कि कोर्ट आपसे कहे कि भाई आके माँ बाप के साथ बैठा? आप खुद क्यों नहीं आते? किस बात का डर है आपको? आपके माँ बाप आपके साथ कुछ नहीं करेंगे, चार आदमियों को और बुला लें और माँ बाप के सामने बैठ जाए, मसला सॉल्व हो जाए। दूसरी एक चीज मुझे अजीब और गरीब लगी, क्योंकि ये गुफ्तगू में जरा डिटेल में जुनैरा गई है, एंड thank you Zunaira, आपने डिटेल में बात की तो कुछ चीजें पॉइंट्स हमें जहन में आए। यहां से बच्ची पंजाब यूनिवर्सिटी गई, अच्छा, इसका मतलब है कि जो शख्स लेके गया उसको पता था पंजाब यूनिवर्सिटी जाना है, क्योंकि इस वीडियो से ये पता चला कि ज़हीर को पता ही नहीं था कि वो आने वाली है। तो जब कोई सेल फोन नहीं था तो वो कैसे चली गई पंजाब यूनिवर्सिटी? क्या पहले से कोई कम्युनिकेशन हुआ था कि पंजाब यूनिवर्सिटी आऊंगी? पता नहीं था। ज़हीर भी कह रहा मुझे नहीं पता था। वो तो वहां जाके उसने कहा कि पंजाब यूनिवर्सिटी संडे के दिन क्लोज होता है, मगर कुछ लड़कियां होती, कुछ स्टाफ होता है, वहां से किसी लड़की से उसने बताया, उसने ज़हीर को फ़ोन किया, ज़हीर लेने आया। अजीब व गरीब बात नहीं लगती आपको? मतलब ऐसा नहीं था फिल्मी, पूरा फिल्मी एक सीन बनाया जा रहा है लोगों को कन्विंस करने के लिए। अच्छा दोस्तों, आपको याद हो मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि जो साहब इनको लेके गए पंजाब यूनिवर्सिटी, जो टैक्सी चला के लेके गए, उनको मैं पचास हज़ार रुपये दूंगा अपनी तरफ से, मेरे सामने आए मुझसे बात करें। तो वो तो सामने आए नहीं आए, ख्वाब में आ गए मेरे। और मैं बड़ा हैरान कि ख्वाब में आ रहे हैं, रियल में क्यों नहीं आ रहे? क्या रियल में वजूद है किसी ऐसे टैक्सी ड्राइवर का जो सिर्फ टैक्सी ड्राइवर हो, जिसका काम सिर्फ लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, उसके अलावा कोई ताल्लुक ना हो? समझ नहीं आता। ख्वाब में आए भाई, रियल में आ जाओ, मुझे, मैं तुमसे मिलना चाहता हूं। अच्छा, एक और चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, जब ज़हीर से दो सवाल पूछे गए तो ज़हीर के चेहरे पे कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। मुझे ये बताइए दोस्तों, आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़े लिखे से मुराद तालीम वो बात नहीं कर रहा, बाशऊर लोग हैं। अगर आपके साथ आपकी महबूबा बैठी हो या आपकी नई नवेली दुल्हन बैठी हो, तो ये रिश्ता जो होता है ना बीवी के साथ, ये बड़ा इंटीमेट रिश्ता होता है। अगर आपके साथ आपकी नई नवेली दुल्हन बैठी हो और वो बात कर रही हो तो आपके चेहरे पे बड़ा अच्छा तासुर होता है, मुस्कुराहट होती है, उसकी बात सुन के आप अप्रिशिएट करते हैं। फिर जब आपसे सवाल पूछता है तो आपकी आंखें अपनी बेगम की तरफ जाती है ना। ये ये जो शर्म व हया होती है औरत में, वो तो मुझे नज़र नहीं आ रही दुआ में, I am very sorry. इसका मतलब है कोई मुझे लगता नहीं कि कोई ताल्लुक है। बहरहाल खुदा रब पहलते जाने, मैं कोई बहुत बड़ा दावा नहीं कर सकता इसका, मैं सिर्फ जो नज़र आता है वो बता रहा हूँ, और मुझसे गलती हो सकती है तज्ज़िए में। तो ज़हीर साहब के चेहरे पे कोई तासुर नहीं है, ब्लैंक है, ब्लैंड है, बिल्कुल कुछ नहीं है। सिर्फ जो सवाल पूछा जा रहा है उसका जवाब दे रहे हैं, वो भी इस तरह दे रहे कि जैसे उनको समझाया गया हो कि हम ये सवाल पूछेंगे, ये जवाब देंगे। अच्छा, एक चीज़ बड़ी अजीब व गरीब ज़ुनैरा ने की, जो मेरे ख्याल में ज़ुनैरा थोड़ा सा नहीं बोलना चाहिए इस तरह, मैं आपको झूठा नहीं कहूँगा क्योंकि ये बद तहज़ीबी है किसी को झूठा कहना, मगर थोड़ा सा अपने जुमले को करेक्ट कर लें। आपने कहा जी कि अस्सी परसेंट लोगों को यकीन आ चुका है कि ये बच्चे भागे नहीं भागे हैं घर से, ये अगवा का केस नहीं है। अच्छा, अस्सी परसेंट का आपके पास स्टेटिस्टिक्स क्या है? आपके पास कहां से पता चला अस्सी परसेंट लोग हैं? आपके पास प्रूफ है अस्सी परसेंट लोगों का? पाकिस्तान की आवाम अगर चौबीस करोड़ अवाम है, बाईस करोड़ अवाम है, उसका अस्सी परसेंट कितना बनता है?
तो लाएं, दिखाएं, हमें प्रूफ दें। इस तरह अंधाधुंध बात कर देना, अस्सी परसेंट को यकीन है। बीबी मैं आपको ये बता दूं, जब आपने ये बात की तो मैं आपको ये बता दूं कि नब्बे फीसद लोगों को यकीन है कि जो कुछ हो रहा है ड्रामा है, सारा का सारा ये झूठ है। मैं आपको ये बता दूं, मेरे पास कोई स्टेटिस्टिक्स नहीं है, लेकिन चूंकि आपने अस्सी बोला है तो मैं आपको बता दूं नब्बे परसेंट। मैं I am a people's man, आप तो कैमरे के सामने बैठ के बातें करती हैं, है ना, आपका तो ये काम है, आप वीडियोज अच्छी बनाती है, बहुत अच्छा, कैमरे के सामने बैठ के। मैं कैमरे के सामने बैठ के नहीं करता, मैं लोगों के साथ इंटरेक्ट करता हूं। पूरी दुनिया में मैं वर्कशॉप से सेमिनार कराता हूं, डायरेक्टली लोगों से फेस टू फेस मिलता हूं, उनके व्यूज मुझे मिलते हैं, उनके तज्जिया मुझे मिलता है। मैं आपको यह बता रहा हूं कि नब्बे परसेंट से ज्यादा पाकिस्तान के लोग बिलीव करते हैं कि ये सारा का सारा जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, ये झूठ है जो बताया जा रहा है, और ये कि माँ बाप के साथ जो जुल्म हुआ है वो जुल्म शायद आने वाले वक्त के अंदर कई घरों को मजीद बर्बाद कर दे। आप भी बेटी हो जुनैरा, कम से कम आप ये कर सकती हो। चले आपकी वीडियो बड़े सब्सक्रिप्शन आ रही बनी, आपको पैसा मिल रहा है, सब कुछ अच्छी बात है, हक हलाल का पैसा है, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, लेकिन ये तो कर सकती हो ना कि इस केस में उन दोनों बच्चों को लेके मेरे पास आ जाओ। तुम मुझे जानती हो, तुमने मेरे वर्कशॉप्स भी किए हैं, तुम मेरी स्टूडेंट रह चुकी हो, उनको मेरे पास लेके आ जाओ, हम तीनों बैठते हैं और कोई नहीं होगा, मैं चार आप तीन बैठते हैं, मैं बात कर लूँ और उसके बाद मैं उसके वालिद को फ़ोन करूँगा कि जी आपकी साहबजादी जो है वो वाकई घर से भागी है, उसको इस लड़के से मोहब्बत है, लड़का भी उससे मोहब्बत करता है, तो बराए करम अब ये केस ख़त्म करें, अपनी बेटी को और अपने दामाद को इज्जत दे, रिस्पेक्ट दे, जिस रिस्पेक्ट की आप बात कर रही हैं, रिस्पेक्ट दे और इनको दुआएं दे और फिर ये मामला ख़त्म करें। अच्छा ये भी मैं बता दूं जुनैरा, आप मुझे जानती हैं, मैं जो कहता हूं वो उसको साबित कदम उसके ऊपर। मैं आपकी दुआ की, ज़हीर की आने जाने की टिकट, होटल का खर्चा सब मैं देने को तैयार हूं, हर चीज़ मैं देने को तैयार हूं, बस मेरे सामने आ जाओ। देखें, हाथ जोड़ के कहता हूं, लोग अजियत में मुब्तला हैं, और भी दुख है ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी है विसल की राहत के सिवा। इस वक्त पूरी कौम परेशान है, बहुत सारे मसाइल हैं हमारे सामने, ऊपर से ये कंटिन्यूसली एक अजियत दे रही है, हर दफ़ा एक वीडियो बनाती है, लोग सुनते हैं, कुछ लोग कहते हैं वाह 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 क्या बात है, कुछ लोग मज़े लेते हैं, कुछ तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं, और अक्सर तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं because जिनके घरों में औलाद है वो तकलीफ़ में मुब्तला होगी। तो मैं आपको सारा खर्चा दूंगा, ये मेरा आपको वादा है, लाइव बता रहा हूँ आपको, वादा है मुझसे। आप आएँ, इस मसले को हम रिजॉल्व कर लें, उसके बाद जो भी फैसला कोर्ट का होता है, जो भी फैसला बोर्ड का होता है, वो सबको मंजूर होना चाहिए। अगर बोर्ड कहती है ठीक है लड़की सत्रह साल की है, वंडरफुल, मगर ये जो कुछ भी होगा, देखें महीना दो महीना साल दो साल, आपके ख्याल में उसके बाद क्या होगा?
क्या दुआ को अपने माँ बाप याद नहीं आएंगे? मुश्किल में औलाद को माँ बाप याद आते हैं, माँ खासकर याद आती है। आज मेरे माँ बाप नहीं है, अक्सर मैं कभी कभी तन्हाई महसूस करता हूँ, मैं सोचता हूँ मुझे दुआ देने वाली माँ नहीं है, आज मुझे दुआ कौन देगा। आज मैं परेशान होता हूँ, मेरा बाप मेरे साथ नहीं है। मेरा बाप होता तो एक सहारा होता, चाहे वो बूढ़ा भी होता, मगर कम से कम उसके अल्फाज, उसकी बात मुझे सहारा देती, हिम्मत देती। मैं मुश्किलात में होता हूँ तो मैं याद करता हूँ कि परवरदिगार तू माँ बाप को, सबके माँ बाप को बड़ी उम्र अता कर, आमीन, क्योंकि ये हमारा सबसे बड़ा सहारा है। तो कुछ अरसे के बाद जब दुआ अल्लाह करे उसको औलाद भी हो, माँ बाप को याद नहीं करेगी मुश्किल के वक्त। याद रहे, इंसान जो बोता है वही काटता है, मकाफात अमल है। To every action there is equal and opposite reaction. ये जो उसूल है, इस उसूल को ज़िंदगी में कभी मत भूलना। ज़ुनैरा, तुम्हारी वीडियो में तुमने कहा कि लोग तुम्हें बद्दुआएं दे रहे हैं दे रहे हैं कि तुम्हारी भी ऐसी बेटी हो और वो घर से भाग जाए। मैं आ, मुझे अफसोस हुआ लोग आपको बद्दुआएं क्यों दे रहे हैं। हमें किसी को बद्दुआ देनी नहीं चाहिए। और ये जो लोग आपको गालियाँ दे रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, सब ठीक हो सकता है। आप भी माशरे की एक बेटी हो, बेस्ट ये बच्चों को ले आओ, मसला रिजॉल्व कर दो, अपने ऊपर से सारे इल्ज़ाम तुम्हारे धुल जाएंगे, ठीक है ना। देखें आगे तुम्हें भी काम करना है। तो ये जो लोग बद्दुआएं दे रहे हैं और पता नहीं किसकी बद्दुआ किस वक्त लग जाए, कह नहीं सकते, कह नहीं सकते। तो बराए करम अगर ये कर सकती हो कर लो। मैं कहता हूं तुम सरखुरू हो जाओगी, तुम कहां से कहां पहुंच जाओगी। लोग कहेंगे ज़ुनैरा ने कमाल काम किया, औलाद को मां बाप से मिला दिया, दो खानदानों में मोहब्बत जोड़ दी, रिश्ता जोड़ दिया। ये कर लो Zunaira. Thank you very much Zunaira, अपना ख्याल रखना और दुआ में याद करना। अल्लाह हाफिज़।